दिल बोले Hyderabad. आज की इस वीडियो में बताएंगे आपको कहानी Hyderabad के मशहूर Masab tank की। Masab tank, जी हाँ, Masab tank Hyderabad का एक बहुत ही मशहूर इलाका। अ, इलाका जितना मशहूर है शायद कहानी उतनी फेमस नहीं है और वही मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सदियों पुरानी कहानी है, ज़रा गौर से सुनिएगा। इस एरिया का एक्चुअल नाम था तालाब Maa-Sahiba, जो बनते बनते बन गया माँ साहब का तालाब और रहते रहते रह गया आज का Masab tank. तो जिनकी वजह से तालाब फेमस है, बताता हूँ आपको उनके बारे में, यानी कि Maa-Sahiba के बारे में। तो Hyderabad के कुतुबशाही डायनेस्टी के एम्परर सुल्तान मोहम्मद कुली कुतुब शाह, इनकी बेटी थी हयात बेगम बख्श, प्रिंसेस हयात बेगम बख्श, जिनको आगे चल के Maa-Sahiba भी कहा जाता है। इनका निकाह हुआ था दूसरे एक सुल्तान से जिनका नाम था सुल्तान मोहम्मद कुतुब शाह। पर सुल्तान मोहम्मद कुतुब शाह का इंतकाल थोड़ा समय से पहले हो गया था, जब इनके बेटे अब्दुल्ला कुतुब शाह थे महज 14 ईयर्स के, 14 साल के। तो जब, अ, सुल्तान अब्दुल्ला कुतुब शाह तख्त पे आए तो उनकी उम्र बहुत कम थी, वो थे सिर्फ 14 ईयर्स के। तो सल्तनत की सारी बागडोर जो थी वो Maa-Sahiba ने संभाल के रखी थी। उन्होंने Hyderabad की जनता के लिए उस वक्त, उस वक्त की रियासत के लिए बहुत सारे अहम फैसले लिए, बहुत सारे, अ, बड़े काम किए उन्होंने म-, जनता के लिए। उनकी बहादुरी और उनकी सूझबूझ का एक किस्सा आपको बताता हूँ। वो साल था 1656, जब मुग़ल शासक औरंगज़ेब ने गोलकुंडा किले को घेर के रखा हुआ था। उस वक्त Maa-Sahiba ने ही अपनी पॉलिटिकल सूझबूझ दिखाते हुए वहाँ पे सुलह करवाई थी और इस तरह से रक्षा की थी Hyderabad की उस वक्त की सल्तनत की। बहुत ढूंढने की कोशिश की कि Masab tank अभी कहाँ पे है। ढूंढते ढूंढते पता चला कि चाचा नेहरू पार्क में छोटा सा एक तालाब है ज़रूर, पर अभी ये तालाब इतना छोटा सा है कि पता नहीं चलता कि एक ज़माने में इस तालाब ने, अ, यहाँ के लोगों की पानी की किल्लतें, पानी की मुश्किलों को हल किया होगा। बस सीमेंट कंक्रीट के जंगल में वो एक्चुअल मासाब तालाब जो था वो कहीं खो गया है। वीडियो पसंद आई है तो ऐसी ही अच्छी Hyderabad के बारे में इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। अभी के लिए बाय।